आपने कई बार chaulai साग का सेवन जरूर किया होगा, लेकिन शायद नाम से chaulai को नहीं पहचानते होंगे। chaulai का उपयोग साग या सब्जी के रूप में लगभग हर घर में किया जाता है। यह हर सब्जी बाजार में आसानी से मिल जाती है। आमतौर पर लोग chaulai के बारे में इतना ही जानते हैं, लेकिन सच यह है कि chaulai एक उत्तम औषधि भी है और आप कई रोगों के इलाज में chaulai के फ़ायदे ले सकते हैं। मुंह के छाले, सांसों के रोग, खांसी, हिचकी की परेशानी में chaulai से लाभ मिलता है। कई लोगों को कान बहने की शिकायत रहती है। आप chaulai के प्रयोग से भी कान का बहना रोक सकते हैं। chaulai के पत्ते के रस या chaulai की जड़ के रस की दो से तीन बूंद मात्रा को कान में डालें, इससे कान का बहना रुक जाता है। आप chaulai का उपयोग कर पेचिश का इलाज कर सकते हैं। एक से तीन ग्राम chaulai की जड़ के पेस्ट में मधु तथा मिश्री मिला लें। इसे चावल के धुले हुए पानी के साथ सेवन करें, इससे पेचिश में लाभ होता है। पेट के रोग को ठीक करने के लिए chaulai के पेस्ट को एरंड तेल में भून लें। इसका पेट पर लेप करने से या गिल्ली पट्टी बांधने से पेट संबंधी रोगों में लाभ प्राप्त होता है। बवासीर का इलाज, कई लोग बवासीर से परेशान रहते हैं। आप chaulai का प्रयोग कर बवासीर का इलाज कर सकते हैं। chaulai का साग का सेवन करें, यह बवासीर के रोगी के लिए बेहद फायदेमंद होती है। लिकोरिया का इलाज, एक से दो ग्राम तंदुलिया chaulai के जड़ के चूर्ण में मधु मिला लें। इसे चावल के धुले हुए पानी के साथ पिएं, इससे ल्यूकोरिया में लाभ होता है। बुखार को ठीक करने के लिए chaulai का इस्तेमाल करें, इससे लाभ पहुंचता है। राजबला, सहदेवी तथा chaulai की जड़ को सिर पर बांधें, इससे बुखार उतर जाता है। chaulai साग का सेवन कैंसर की रोकथाम में मदद कर सकता है, क्योंकि ये इसमें कैंसर रोधी क्रियाशीलता पाई जाती है, अतः इसके सेवन से कैंसर के रोकथाम में मदद मिलती है। chaulai का साग पाचन शक्ति बढ़ाने में मददगार होती है। अगर आपकी पाचन शक्ति कमज़ोर है और आप खाने में ली हुई चीज़ों को सही से नहीं पचा पाते हैं तो तंदुलिया chaulai का जूस या रस आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है, क्योंकि पाचन शक्ति को बढ़ाने में मदद करती है। chaulai का साग रक्त की कमी को दूर करने में मदद करती है, क्योंकि यह हीमोग्लोबिन बढ़ाने में मदद करती है। तो तंदुलिया chaulai का सेवन करने से रक्त की कमी दूर हो जाती है। सांप का जहर उतारने के लिए एक से दो ग्राम chaulai की जड़ के चूर्ण को चावल के धुले हुए पानी से पीसकर पिएं, इससे सभी प्रकार के सांपों के जहर उतर जाते हैं। अगर कोई जहर पी जाता है तो उसे एक से दो ग्राम chaulai की जड़ को चावल के धुले हुए पानी से पीस लें। इसमें घी मिलाकर सेवन करने से कृत्रिम विष यानी दूषित विष का असर खत्म हो जाता है।